Asalankan viewers, my name is Vaan Chimaya and welcome back to another video. This video is about overseas prime and to be specific, in overseas prime block C. इस video में explain करने कोशे करो के block C जो है जिसमें सिरफ 12 अमाला के plots है, अगर हम dimensions की बात करें तो 12 अमाला का plot बनता है 40 by 68 और अगर हम बात करें overall square yards में, तो 300 square yard का plot बनता है. block C में 12 अमाला के plots, block C और block B, दोनों blocks को as in block B fully नहीं बट partially जिसमें बारामाला के plots भी हैं लेकिन block C में fully blocks में सिर्फ बारामाला के plots हैं जो अच्छी elevated जगा पे located है इस वक्ष्ट्रीन पे जो footage देख रहे हैं ये main एक believer'd है मैं in fact before going into the details of video मैं try करता हूँ कि आपको map से तुमाम चीज़ें explain करते हूँ जिससे आपको काफी हद तक clear understanding मिल सके कि block C में इस वक्ष्ट development का status क्या है block C में development इसलिए भी important है कि block C में जितने plots हैं वो सिर्फ एक ही category के plots हैं और जब possession offer होगा तो block C को most probably one of the earliest block जिनको possession होगा offer क्योंकि block C के साथ इतनी connecting roads है in fact जो भी आप screen पे एक road देख रहे हैं ये एक main believer है जो block C के सामने से गुजरता है और ये इसको connect करता है उसके साथ left side, right side left side पे सारी सिर्फ C block है और right side पे दूसरे blocks है तो इस block के मैं आपको तमाम चीज़ें details explain करने की कोशिश करूँगा before going into the details सबसे परहें देखते हैं कि map पे कि ये वाला block कहां locate करता है और इसमें plots की details क्या है इस वाक आपने screen पे overseas prime block C का map देख सकते हैं और overseas prime में block C में जो मैंने भी थोड़े पर एक road को mention किया था वो जो road आप इस वाक स्टीन पे देख सकते हैं यह मैं जो मैं जूम कर रहा हूँ यह road में double road है यह road की starting point होगा इस access road 1 से जिसका प्राणा नाम access road 2 था इस access road 1 से लेके यह block C के सामने से गज़रता होगा then block F के सामने से गज़रेगा then this roundabout पे यह roundabout भी इस वाक कहलें कि आप convection काम हो रहा है और इसके बाद यह directly इस पार्ट से connect करेगा जो के main bolivered है 300 feet जिसकी 180 feet main corporate road होगी अब इस road आटेच होने के बाद इस से direct res मिल ज़ेगी access 1 और access 2 को आपस में और block C जो है वो यहाँ पे locate करता है access 1 के बिलकुल पास यह जो आपको red call का बड़ा सा बाक्स नज़र आ रहा है यह school यहाँ मस्जिद के लिए plot reserve होगा और पीछे जो आपको यह वाले चार मला commercial plot नज़र आ रहे हैं यह 30 by 30 100 square yard के commercial plots होंगे जो society ने 1.5 ला की price पे sell किये थे अगर हम block C की बात करें overall तो block C में जितने plots हैं तमाम के तमाम plots सिर्फ एक ही category के plots हैं जनी category बनती है 40 by 68 यह 12 मला के plot यह 300 square yard और अगर हम block C को count करें तो block C और block F these are one of those blocks जो सबसे ज़्यादा elevated block consider किये जाते हैं in overseas prime हाँ बहुत सरे लोग सवाल यह भी करते हैं कि हाँ बहुत सरे plots ऐसे हैं जो depression के plots होंगे तो जैसे आपको यह block B में साथ मला के plot नज़र आ रहे हैं यह थो से depression के plots होंगे partially और जो यह sector A में आपको यह जो townhouses नज़र आ रहे हैं यहाँ भी कुछ आपको depression के plots नज़र आ रहे हैं बाकी जो elevated plots हैं वो block C के हैं और बाकी block F भी काफी ज़रा peak elevated point है in overseas prime जो current map है उसके मताबग बाकी आने मेले दिनों में जब इन पे मजीर development होगी तो मैं उसकी वीडियोस भी शेयर करता रहूंगा for the time being आज की वीडियो से block C के हवाले से है again back to real time footage इसकी स्क्रीन पे जो आप कुछ पहाड़ी चोटे मोटी पहाड़ी सलसला आप देख रहे हैं यह जो block C में located है और इन सारे plots की cutting की जाएगी यानि इन plots की जो यह पहाड़ियां इनको स्टार्ट के block, block G है, block H है वो fully leveled block है block H में कुछ streets है, कुछ plots हैं जो elevated है बाकी सब के सब plots हैं तक्रीबन level ही है उन में कोई high इतनी elevation नहीं है block C के बिल्कल opposite साइब बात करें तो आपको जो कुछ elevated left side पे पार्ट नज़रा रहे है यह block F का पार्ट है और block F की back side पे जहां पे आपको कुछ machines नज़रा रही है इन machines के साथ यह आगे left side पार्ट है, यह block E का पार्ट है और right side पे जहां में कुछ machines नज़रा रही है यह सारा पार्ट block F का है जो पीछे continue करता है, जो पीछे आपको थोड़ा सी heighted area नज़रा रहा है यह block F से आगए आपको golf course का view मिलेगा इस block F और block E के C के साथ होने के साथ एक बड़ी बात यह कि सारा पार्ट A की terrain पे वाकिया है यह जब let's say कि यह आप development की बात की जाए तो elevation तकरीबन सेम सेमी है सिवाए कुछ plots के block F के और कुछ plots के block C के तमाम के तमाम plot ही equal elevated है block C और block F यह दोनों वो blocks है जो one of the most elevated blocks in overseas prime जो पीछे में आपसे depression वाली plot की बात कर रहा था जो आपको background में कुछ bridge की साथ area नज़रा रहा हो को तो यहां से अगर आप difference काउंट करें तो आपको काफी जादा massive difference feel होता है अगर आप block C से पीछे वाली side पे यानि जो आप कहलें के lake view block और जो overseas one हो देखें तो आपको height का difference एक feel होता है back side पे जो बाकी golf course का view है block C से भी equally उतना ही golf course का view मिलेगा specifically hole number 8, 9, 11 and 13 के और जो बाकी block F से जतना अच्छा golf course का view मिलेगा उतना ही equally block C से अच्छा भी मिलेगा block C के सामने विली side की बात करें तो block C के सामने विली side पे खारी मुरत range है जिसमें आपको कुछ mountain terrain नजर आ रही है और यहां पे जब definitely जो लोग घर बनाएंगे और यहां पे end user point view से रहने के लिए आएंगे और इस view के साथ definitely उनको काफी ज़्यदा अच्छी value मिलेगी उनके घर की घर को बनाए as an end user देखता है अपने अराम के तोर पे कि कितना ज़्यदा luxury और कितना ज़्यदा अराम दे और उसके घर से कितना अच्छा elevated view बनता है बाकी blocks का यह बाकी streets का तो इस लिहाँ से block C को अच्छा advantage हासिल है अक्सर मुझे call आती है कि कौन सा block है यह कौन सा block है यह सबसे साथ elevated है कोई भी block या कोई भी मुकमल block कभी भी elevated नहीं होता हर block के अंदर कुछ specific streets होती है यह specific lanes होती है जो elevated होती है बाकी जो block है वो equally A की height का होता है यह नहीं भी होता तो साथ इस को level पे एक street को A की level पे ले आती है block C के बिलकुँ back set पर जो block B है और block A है यह clear difference है यानि कि जो आप कहलेंगे block C की और block A की elevation का आपस में clear का difference होने सिर्प राद यह है कि अब block B को आप block C के मताबिक elevated नहीं कर सकते उसकी reason क्या है कि block B है और block A है वो already थोड़ सी low terrain पर बाकिया है comparison to block C and block F and partially block E and partially block G as well जिसमें कुछ part है जो काफिजा elevated है कुछ part है जो नीचे का part है so yours यह जो अवराल आपको पूरी train या वराल development दिखाने का मकसद यह कि इस वक्त overseas prime में जो development हो रही है उसके वाले से आपको update कर सकूँ कि overseas prime में इससे पहले जो overseas one block है उसमें तक्रीबर साथ से 8 block हैसें जो साइटरी ने तक्रीबर फुली develop कर दी है most expectedly जो overseas prime है इसमें भी इस साल के end तक यानि कि October से स्टार्ट होगा possession and 2021 के end तक बहुत सरे block में possession handover हो जाएगा overseas two में भी at the same time most of the part में जो इस तरह यहां पर भी leveling start हुई है overseas two and overseas executive two specifically map out नहीं हुआ बट वहां पर भी काफी ज़्यादा जहां पर expected है काफी ज़्यादा leveling हुई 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 है तो expectedly दोनों blocks का साथ साथ possession आएगा most probably यह मेरी एक साथी रहा है अब देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है अगर आप स्मार्स रोटे में booking के वाले से कुछ मालूमाद चाहिए हो तो मैंने number आपके screen पे available है अगर आपको यह वीडियो ची लगे तो please do like, comment and share और चैनल को subscribe करना मत भूलें रिजवान चीमा को दीजिए जल्द अगली वीडियो के लिए खुदा हाफिस